लूटबाट की घटना को अंजाम देने वाले चार अपणाधी ग्रिफतर बीदे 4 सेतंबर 2021 को रंजन कुमार मिश्रा पिता स्वर्गे सुरेस मिश्रा से मोटरसाइकल से रात के करीब 10 बच कर 15 मिनट पर भाल पट्टी च्यतर के करीब मोटर साइकल सवार चार अपनाधियों द्वारा ओवर टेक करके धक्का देने के बाद पिस्तोल का भै दिखा कर उनकी मोटर साइकल समेत आठ हजार नगत एवं एक मोबाइल फून लूट की घटना को अंजाम दिया गया था जिसके बाद घटना के संदर्व में मामला दर्ज हुआ और अपनाधियों की पहचान कर तलाश की जा रही थी दिनाग 12.9.2021 को पुलिस को गुप सूशना मिली की अपनाधि एक नई घटना को अंजाम देने जा रही है जिसके बाद पुलिस मौके पर पहुच कर चार अपनाधियों को गिरफतार करने में सफल रही तथा चार अपनाधियों के पास से दो मोटर साइकल, पाच मुबाइल, दो आरंस, चार गोली ब्रामत की गई है वह यह आपको बता दे की उक्त जानकारी SSP बाबुराम ने प्रेस कॉन्फरेंस करके दी है उनके चार साथी अभी फ्रार हैं, उनकी गरफतारी के लिए भी चाप एमारी की जा रही है और फूस्ताच में बात सामने आई है कि उसी दिन और उससे पहले भी इन अपरादियों ने मदुबनी ठाना शेत्र में भी कहीं घटनाओं का अंजान दिया है और खानों से भी इनकी क्रिम्नल हिस्ट्रिया पता लगाया जा रहा है अभी तक तीन केस सामने आचुके हैं इस अभी अपरादी मदुबनी जिला के खजावी और असपास के एरिया के रहने वाले हैं जांसमेन के बाकि चार साथि रोग के गड़तारी होने के बाद में और भी कुछ पुर्वेदर होने के सम्हा होना है इस इरो से भी लोग है क्या इस अभरादी की भी थास है इस नियूज के प्रस्तुत करता है सिटी सेंटर दा कंप्लीट मल्टी ब्रांड मेंस्वेर शोरूम सुभास चौक दर्भंगा ली एक सक्लूसिव शोरूम सुभास चौक और दैने कॉमी तंजीन न्यूजपेपर दर्भंगा